भोजपुरी में एगो कहानी सुनावल जाला कि कौनो एगो आदमी रहे, ओकरा के जब केहू एक लाठी मारे त नीचे धूड़ा में गिर जावा, लेकिन तुरंते उठ के फिर कहे कि मार के दिखावा ना। अभी कहानी हमरा एकदम भोजपुरी वाला गायक और राइटर लोग से मिलता जुलता लगता। चाहे आप इनको कुछ भी बोले, लेकिन फिर से वे अपना धूल झाड़ कर इसी प्रकार से खड़े हो जाते हैं और अपना काम जारी रखते हैं। और जब तक इनका काम जारी रहेगा तो हम कैसे रुक सकते हैं। समझ तो गई होंगे आप कि इतवार है और हम आपके सामने mission safayi का नया वीडियो लेकर आ चुके हैं। तो आज फिर भोजपुरी के कलाकारों की सफाई चलेगी, जैसा कि हर इतवार को होता है। बाकी अब होली खत्म हो चुका है और अब भोजपुरी के गायक एक बार फिर होली के गानों को छोड़कर मुख्य धारा में वापस लौट चुके हैं और हम भी आज उनके साथ अपने मुख्य धारा में वापस लौट रहे हैं। बात बात में आपका हाल चाल पूछना भूल गए, वैसे हमको पता है कि आप लोग भी हमारे तरह एकदम स्वस्थ होंगे। तो अब आगे बढ़ने से पहले आपको नमस्कार, स्वागत है आपका जनता जंक्शन के भोजपुरी स्पेशल शो mission safayi में और मैं हूं आपके साथ सृष्टि श्रीवास्तव। तो आज की शुरुआत करेंगे Rakesh Mishra जी के गाने से। आजकल तो उनका हफ्ते में तीन तीन चार चार गाना आ ही जाता है, मतलब बहुत मेहनत कर रहे हैं अपने काम से, लेकिन शिकायत वही पुराना वाला है कि गाना ऐसा गा रहे हैं जो दस लोग के बीच में बैठकर सुनना तो छोड़ ही दीजिए, अकेले बैठकर सुनने लायक भी नहीं है। उनका एक जो गाना आया है उसका नाम है Ae Raja Badhe Daradiya. अब कौन सा दर्द बढ़ रहा है उसे भी सुन लीजिए। गाने का लाइन है कि मन मधुवाइल बड़ूवे, मुंहवो लजाइल बड़ूवे, साया साड़ी खुल गईल, गहनो छिटाइल बड़ुए, कैसे बताई सैया कैले का रतिया हो, एक टूसी हरदी ना घर में बड़े दर्दिया हो। तो गाने में सुने लोग ना कि साया साड़ी खुल गई। अब इस पर हम क्या ही बोल सकते हैं, बस इतना बोलना चाहेंगे कि साया साड़ी खुल ही गया है तो फिर से पहन लो। और तुम्हारा साया साड़ी खुलने से किसी को क्या ही लेना देना, जब किसी का कुछ लेना देना नहीं है तो फिर ये सब चिल्ला चिल्ला कर पूरी दुनिया को क्यों बता रही हो। और हाँ, ये जो तुम कह रही हो कि कैसे बताई सैया कैले का रतिया हो, तो हमको जानना भी नहीं कि तुम्हारा सैया क्या किया है, तुम्हारा सैया क्या किया है और क्या नहीं, उससे दुनिया को कोई मतलब नहीं है। और Rakesh Mishra जी इस गाने में क्या कहना चाहते हैं उसे सब लोग समझ रहे हैं। और वैसे भी Rakesh Mishra जी के गाने में ये सब छोड़कर और रहता ही क्या है। अब दूसरा गाना प्रमोद प्रेमी जी का है, वे भी तो आखिरकार इस रेस में पीछे रहना नहीं चाहते हैं। उनका भी एक गाना आया है जिसका नाम है काटे गईलू आकी बाटे गईलू। गाने का लाइन है कि लस लस चैत के दिन भइल रनिया, खुटिया में सुतिया के फरलू ओढ़निया, हतनी से चटनी के चाटे गईलू, गेहूं काटे गईलू आकी बाटे गईलू। कहने को ये चैता है, लेकिन चैता से क्या करना है आखिरकार, उसमें मसाला तो पुराना वाला ही डालना है। एक लाइन है कि हतनी सा चटनी के चाटे गईलू, गेहूं काटे गईलू कि बाटे गईलू। अब कौन सा चटनी कोई वहां चाटने जाएगा? इस लाइन को सुनकर आपके मन में क्या आ रहा है? गेहूं काटे गईलू कि बाटे गईलू से क्या मतलब है? गेहूं काटने कोई खेत में जाएगा और अब खेत में जाकर वो क्या बांटेगा? ये जो डबल मीनिंग बातें गाने के जरिए पहुंचाई जाती है, मुझे नहीं पता ये सब कब रुकेगा, लेकिन इतना जरूर पता है कि जब तक ये सब नहीं रुकेगा तब तक हम भी रुकने वाले नहीं हैं।
अगला गाना नील कमल सिंह का है। इनका एक धमाकेदार लोकगीत आया है। लोकगीत का नाम है पियवा पलंग पे चढ़त नहीं। गाने का लाइन है कि हमरो मरद ना बूझे दर्द, रोजे रात के हद करेला, अरे करेला जियान है साचल समानी पलान पूरा रद करेला, सुत जाता नीचे ही निखड़े आ रात भर जवानी हमार कहरे, आ खूटा पर कहियो अड़त नहीं के, पियवा पलंग पे चढ़त नहीं के। अब जिस गाने का लिरिक्स इतना गंदा हो उसके बारे में ज्यादा बताने की क्या ही जरूरत है। किस प्रकार के शब्दों का उपयोग किया गया है वो इस गाने की अश्लीलता को बताने के लिए ही काफी है। कौन सा साचल सामान इनका पिया जियान काट देता है और इनका जवानी रात भर काहे करता है उसके बारे में बोलने की कोई जरूरत नहीं है। हमको तो शर्म आ रहा है कि लोकगीत के नाम पर कैसे कैसे गीतों को हमारे सामने परोसा जा रहा है। हमें लगता है कि कुछ दिन बाद अगर ऐसा ही चलता रहा तो लोकगीत का मतलब ही एकदम बदल जाएगा। एक और गाना आया है Rakesh Mishra जी का, जिसका नाम है छू के छोड़ दिए सैया। गाने का बोल है कि छोटे या लहंगा चोली, छोटे या टिकोड़ा, ओठ लाल लाल हमरो, गाल गोड़ गोड़, सट के पजरवा जे झड़बा मोजरबा, घड़ई में भइल झरवैया, बेड़ी बेड़ी मोड़ी न कलैया, छू के छोड़ दिए सैया, ना त बठी कड़ी हैया। अब इस गाने में और अधिक बोलने के लिए बचा ही क्या है। लाल लाल लोट और गोल गोल गाल से लेकर लहंगा चोली सबका जिक्र तो Rakesh Mishra जी कर ही दिए। अब हमको एक बात समझ में नहीं आ रहा है कि घर में ही कोई मोजर कैसे झाड़ सकता है, मतलब उनके शरीर में कोई मोजर लगा है क्या? इसी गाने में आगे लाइन है कि इतना दबाई बा जे दाब के फुलाई बा। अब क्या दाब रहे हैं राकेश जी और क्या फुला रहे हैं उसके बारे में बोलने के लिए मेरे पास कोई शब्द नहीं। मतलब डबल मीनिंग का भी एक हद होता है, लेकिन भोजपुरी में इसके हर सीमा को लांघ दिया जाता है। खैर वो अपना काम करते हैं और हम अपना काम करते हैं। बस आज के इस वीडियो में इतना ही। इसी के साथ देखते रहे भोजपुरी स्पेशल शो mission safayi. हमें Youtube पे सब्सक्राइब करें, Facebook पे लाइक करें और Twitter पे फॉलो करें। और अगर आप चाहते हैं कि हम इसी तरह बेबाक अंदाज में पत्रकारिता करते रहे तो स्क्रीन पर दिख रही डिटेल्स पर डोनेशन दें। धन्यवाद।